हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel online chemistry with ATAL PATIDAR में आपका बहुत बहुत वेलकम करता हूं। आज के वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं factors affecting adsorption of gases on solid. ठीक है, जो सॉलिड एड्सॉर्बेंट रहेगा उसके ऊपर जो गैस एड्सॉर्बेंट है वो किस तरह से अटैच होती है, किस तरह से एड्सॉर्प्शन होता है किसी सॉलिड सरफेस के ऊपर किसी गैस का, ये आज हम पढ़ने वाले हैं। और जो एड्सॉर्प्शन होगा उसको कौन-कौन से जो फैक्टर्स हैं वो अफेक्ट करते हैं, ये आज हम अच्छे से डिस्कस करेंगे, क्लियर करेंगे। तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपकी एनसीईआरटी में भी है, क्वेश्चन है ये, ठीक है। सो प्लीज़ गाइज, कंसंट्रेशन आपकी यहाँ व्हाइट बोर्ड पर होनी चाहिए। अगर आपकी कंसंट्रेशन यहाँ व्हाइट बोर्ड पर है तो मैं आपको लिख कर दे सकता हूँ या गारंटी के साथ वादा कर सकता हूँ कि आप ये वीडियो अच्छे से क्लियर कर पाएंगे। अपनी डेली लाइफ के एग्जाम्पल के थ्रू हम ये टॉपिक क्लियर करेंगे, आपको बहुत ही मज़ा आने वाला है, आप बहुत कुछ इस वीडियो से सीखने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए गाइज, फर्स्ट पॉइंट जो लिखा है, फर्स्ट हेडिंग, वो हम देख लेते हैं। लिखा है नेचर ऑफ गैस। ठीक है, गैस का नेचर कैसा होना चाहिए, यानी कि एड्सॉर्बेट का नेचर कैसा होना चाहिए। सो इसमें लिखा है when the adsorbate is gas and that gas is easily liquefiable then the amount of adsorption is much more. ठीक है, यहां पर लिखा है कि जब एड-, कोई, जब कोई एड्सॉर्बेट गैस है और वो गैस इजीली लिक्विफाइबल हो सकती है। अब इजीली लिक्विफाइबल कैसे हो सकती है, मतलब कि, अ, इजीली लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट हो सकती है, है ना। तो जब कोई गैस अगर एड्सॉर्बेट है और वो गैस इजीली लिक्विफाइबल है, यानी कि आसानी से इजीली लिक्विड में कन्वर्ट हो जाए, लिक्विफाई हो जाए, तो अमाउंट ऑफ एड्सॉर्प्शन क्या होगा, ज़्यादा होगा, इंक्रीज हो जाएगा। ठीक है, फर्स्ट पॉइंट आई थिंक आपको अच्छे से क्लियर हो चुका है कि जब कोई एड्सॉर्बेट गैस है और वो गैस इजीली लिक्विफाइबल है, है ना, इजीली लिक्विफाई हो सकती है, तो वहां पर अमाउंट ऑफ एड्सॉर्प्शन या एक्सटेंट ऑफ एड्सॉर्प्शन क्या होगा, मच मोर, है ना, ज्यादा होगा, इंक्रीज हो जाएगा। ठीक है, first point clear. Second point लिखा है नेचर ऑफ एड्सॉर्बेंट। अब जरूरी नहीं है कि सिर्फ एड्सॉर्बेट के ऊपर ही एड्सॉर्प्शन जो है वो डिपेंड करे, यहां पर एड्सॉर्बेंट का नेचर भी मायने रखता है। ठीक है, तो सेकंड पॉइंट लिखा है नेचर ऑफ एड्सॉर्बेंट। इसमें क्या लिखा देखते हैं, adsorption is, is a surface phenomena. ये हम शुरू से पढ़ते आ रहे हैं, है ना। जो यूनिट है Surface Chemistry, इसमें हमें अंदर की बात तो करना ही नहीं है, जो सरफेस पे हो रहा है बस वही हमें पढ़ना है। ठीक है, तो एड्सॉर्प्शन क्या है, सरफेस फिनोमिना है, है ना। आगे लिखा है it dep-, it depends upon the surface area of adsorbent.
ठीक है, ये सरफेस एरिया पर डिपेंड करता है और किसके सरफेस एरिया पर डिपेंड करेगा, एड्सॉर्बेंट के सरफेस एरिया पर। ठीक है, सो आगे लिखा है so greater the surface area, है ना, greater the surface area greater is the adsorption, है ना, जितना ज्यादा सरफेस एरिया होगा उतना ही ज्यादा Adsorption होगा। ठीक है, अब इसको हम एग्जाम्पल से समझते हैं। सपोज कीजिए हमारे पास, आ, कोई एक लकड़ी है, है ना, और लकड़ी यहां पर क्या है, एड्सॉर्बेंट है। अब इस लकड़ी के टुकड़े को हमने बहुत ही छोटे-छोटे पार्टिकल में तोड़ दिया, मतलब कि पीस लिया, हमारी लैंग्वेज में बोले तो पीस लिया, है ना। तो पीसने से क्या होता है कि ये जो लकड़ी का टुकड़ा है ये बारीक बारीक छोटे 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 स्मॉल पार्टिकल्स में डिवाइड हो जाएगा। ठीक है, कुछ इस तरह से। तो यहाँ पर सरफेस एरिया कम है और यहाँ पर सरफेस एरिया ज़्यादा है। तो यहाँ पर अगर कोई गैस ऐड होगी या एड्जॉर्ब होगी तो वो, वो गैस सिर्फ यहाँ पर इस सरफेस के ऊपर ही एड्जॉर्ब हो पाएगी, है ना। तो यहाँ पर जो Adsorption है वो कम होगा। क्यों कम होगा? क्योंकि सरफेस एरिया कम है। और यहाँ पर Adsorption ज़्यादा होगा, अमाउंट ऑफ Adsorption ज़्यादा होगा, मच मोर होगा। क्यों होगा? क्योंकि यहाँ पर इस लकड़ी के टुकड़े के जो बारीक पार्टिकल हैं, छोटे-छोटे पार्टिकल हैं, उनका सरफेस एरिया ज़्यादा है, है ना। सो यहाँ पर Adsorption ज़्यादा होगा, यहाँ Adsorption कम होगा। ठीक है, क्लियर हुआ एग्जाम्पल के थ्रू, है ना। लिखा क्या है, Adsorption is a surface phenomena, it depends upon the surface area of adsorbent. So greater the surface area greater is the Adsorption. यहां पर Adsorption कम होगा, क्यों? क्योंकि सरफेस एरिया कम है। यहां पर Adsorption ज्यादा होगा, क्यों? क्योंकि सरफेस एरिया ज्यादा है। क्लियर है? थर्ड पॉइंट भी, sorry second point, third point लिखा है टेम्परेचर। क्या लिखा है? Adsorption decreases, Adsorption decreases on increase in temperature because at high temperature kinetic energy of adsorbate molecule increase which increase motion of particles. अब जो टेम्परेचर वाला पॉइंट है इसको भी हम एक एग्जांपल से समझने की कोशिश करेंगे, है ना। चलिए, तो सपोज कीजिए कि हमारे पास, अ, फ्रिज में से निकाला हुआ पानी है और उस पानी को हमने एक ग्लास के अंदर डाल दिया। अब आपने भी प्रैक्टिकली ये देखा होगा कि जो ग्लास है जिसमें बहुत ही ज़्यादा ठंडा पानी है, उसके चारों तरफ ग्लास की सरफेस के ऊपर छोटे-छोटे वाटर वेपर्स चिपक जाते हैं, है ना। क्यों? क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा ठंडा पानी है, है ना। तो उस ग्लास की सरफेस के ऊपर छोटे-छोटे वाटर वेपर्स आकर के चिपक जाते हैं। अब एक प्रैक्टिकल करना, उस ग्लास को लेना और सनलाइट में रख देना, है ना। सनलाइट में अगर रखेंगे हम तो सनलाइट में जैसे ही हमने रखा तो हीट बढ़ जाएगी, है ना, टेम्परेचर बढ़ जाएगा। तो टेम्परेचर बढ़ने से जो वो पार्टिकल हैं या जो वाटर वेपर्स हैं जो ग्लास के चारों तरफ चिपके हुए थे, वो जैसे ही हमने सनलाइट में रखे तो वो उड़ गए, गायब हो गए, ठीक है, अब क्यों हुए गायब? क्योंकि जैसे ही हमने टेम्परेचर इंक्रीज किया, सनलाइट में रखा मतलब कि टेम्परेचर इंक्रीज किया ना, इसका मतलब ये है कि टेम्परेचर ज़्यादा करने पर, टेम्परेचर इंक्रीज करने पर एड्सॉर्प्शन कम हो जाएगा, है ना। यही लिखा है यहाँ पर, adsorption decreases on increase in temperature because at high temperature kinetic energy of adsorbate molecule increase, है ना। हाई टेम्परेचर के ऊपर काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज हो जाती, हो जाती है एड्सॉर्बेट मॉलिक्यूल की, तो क्या होगा, which increase motion of particles, है ना। Motion of, uh, motion of particle मतलब कि जो पार्टिकल का मोशन है वो भी इंक्रीज हो जाएगा। तो इसलिए जो टेम्परेचर होता है अगर वो हमने इंक्रीज कर दिया तो एड्सॉर्प्शन डिक्रीज हो जाएगा। एग्जाम्पल के थ्रू आई थिंक आप अच्छे से क्लियर कर पाए होंगे। चलिए अब नेक्स्ट पॉइंट हम देख लेते हैं, प्रेशर। ये भी उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना कि टेम्परेचर था। इसमें क्या लिखा है, adsorption increases on increase in pressure because more number of gas particles come closer to the adsorbent. अब इसको भी हम एक एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करते हैं। सपोज कीजिए हमारे पास कोई एक कंटेनर है और इस कंटेनर के अंदर एक एड्सॉर्बेंट मस्त हाथी की तरह पड़ा हुआ है और ये चाहता है कि भैया कोई एड्सॉर्बेंट आए, कोई गैस पार्टिकल आए और मुझसे आकर के चिपक जाए। <laughs> चिपक जाए मतलब कि एड्सॉर्ब हो जाए, है ना। तो हमारे पास ये गैस के पार्टिकल हैं, इनको इस एड्सॉर्बेंट की सरफेस के ऊपर, है ना, यहाँ पर इन गैस के पार्टिकल्स को एड्सॉर्ब करवाना है। तो हम क्या करेंगे, हम एक जुगाड़ लगाएँगे, धांसू जुगाड़, है ना। इंडियन जो होते हैं वो जुगाड़ में माहिर होते हैं, है ना। तो हमने एक जुगाड़ लगाया कि यहाँ पर एक पिस्टन लगा दिया और इस पिस्टन के थ्रू हमने प्रेशर अप्लाई किया, है ना। ये गैस के पार्टिकल जो है इनके ऊपर हमने पिस्टन के थ्रू प्रेशर अप्लाई किया। तो प्रेशर लगाने पर एक टाइम ऐसा आएगा, एक टाइम, एक टाइम ऐसा आएगा कि ये गैस के पार्टिकल ना चाहते हुए भी, ये नहीं चाहते हैं कि हम इससे चिपके, बट इनको चिपकना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि ऊपर से हम प्रेशर अप्लाई कर रहे हैं। तो प्रेशर लगा रहे हैं तो एक टाइम ऐसा आएगा कि ये गैस के पार्टिकल इस एड्सॉर्बेंट की सरफेस पर इस तरह से अटैच हो जाएँगे, एड्सॉर्ब हो जाएँगे, है ना। तो इसका मतलब ये है कि जैसे ही हमने प्रेशर इंक्रीज किया वैसे ही गैस के पार्टिकल इस एड्सॉर्बेंट की सरफेस से आकर के चिपकना स्टार्ट हो गए, जुड़ना स्टार्ट हो गए, एड्सॉर्ब होना स्टार्ट हो गए, है ना। तो यही तो लिखा है थ्योरी में, adsorption increases on increase in pressure. Adsorption बढ़ता है जैसे ही हमने प्रेशर को बढ़ाया। क्यों? क्योंकि more number of gas particles come closer to the adsorbent, ज्यादा गैस पार्टिकल इस एड्सॉर्बेंट के पास पास में आएँगे और एक टाइम ऐसा आएगा कि ये पूरी तरह से इस पर एड्सॉर्ब हो जाएँगे, इस एड्सॉर्बेंट की सरफेस पर एड्सॉर्ब हो जाएँगे। तो आई थिंक चारों की चारों पॉइंट आपको अच्छे से क्लियर हो चुके हैं। हमारी डेली लाइफ के एग्जाम्पल के थ्रू मैंने आपको अच्छे से क्लियर करवाए हैं, समझाए हैं, एक्सप्लेन किए हैं।
ठीक है, तो प्लीज़ गाइज सिर्फ आपको तीन काम करने हैं, तीन रिक्वेस्ट समझ लीजिए ये मेरी तरफ से। पहली रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक करके ही जाना है आपको, ठीक है। सेकंड काम है, जो दूसरा काम है, दूसरी रिक्वेस्ट है, वो है ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है अपने फ्रेंड्स के साथ में। और तीसरी रिक्वेस्ट है इस चैनल को सब्सक्राइब करना है, साथ में बेल आइकन भी प्रेस करना है, ठीक है। तो तीन काम करने हैं, लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। और अगर आप चाहें तो एक अच्छी सी प्यारी सी कमेंट कर सकते हैं। आपकी एक अच्छी कमेंट, एक पॉजिटिव कमेंट हमें पॉजिटिव मैनर से भर देती है, हमें भी पॉजिटिविटी मिलती है नेक्स्ट वीडियोस बनाने के लिए, ठीक है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हो सके तो कमेंट भी कर दीजिए, ठीक है। चलिए गाइज मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। Till then thank you so much, जय हिंद।